अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ चिकन और आलू के समोसे। बहुत ही मज़े के बने हुए थे, आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। टू टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे, चिकन ऐड करेंगे वन कप। इस तरीके से बारीक चॉप कर ली हूँ, बोनलेस। आप चाहे तो कीमा भी डाल सकते हैं। तो अभी अच्छी तरीके से भून लेंगे इस तरीके से। One tablespoon ginger garlic paste, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी हाफ टी स्पून। तो अभी अच्छी तरीके से भून लेना है। तो मैं अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अभी मैं इसको अच्छी तरीके से मैश कर लूँगी इस तरीके से। तो अभी देखिए चिकन को अच्छी तरीके से भून ली हूँ और इसका पानी भी एक्स्ट्रा जो था वो अच्छे से ड्राई हो चुका है। अभी तीन प्याज ऐड करूँगी, बड़ा साइज वाला स्लाइस में चॉप कर ली हूँ। अभी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
Red chilli powder one and half teaspoon, ज़ीरा powder half teaspoon, one teaspoon coriander powder, तीन से चार आलू बड़ा साइज वाला इस तरीके से बारीक चॉप करके एक बाउल में रख ली हूँ।
और मसालों को अच्छी तरीके से भून लेंगे। अभी आलू ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो अभी देखिए अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अभी हम इसको कवर करके पाँच से छः मिनट तक कुक कर लेना है। तो अभी चिकन और आलू अच्छे से पक चुके हैं। देखिए
chicken masala powder half teaspoon, इसको ज़रूर ऐड करिए, इससे और भी ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो अभी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फ्रेश हरी धनिया। तो अभी ये रेडी है। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और मैदा पेस्ट रेडी कर लेना है। वन एंड हाफ टी स्पून मैदा, थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरीके से। तो अभी एक बाउल में निकाल लेना है। तो अभी एक समोसा शीट लेंगे, उसको एक साइड को इस तरीके से फोल्ड कर देना है दो इंच के करीब। तो अभी ज़्यादा क्वांटिटी में मैदा पेस्ट लगा लेना है इस तरीके से। अभी इसको कवर कर देना है इस तरीके से। देखिए
देखिए कितना अच्छा बनके रेडी हुआ है।
तो अभी ये रेडी है। अभी इसको एक प्लेट में रख लेना है।
ये होममेड समोसा शीट है, मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, आप उसको भी जाके चेक करिए। देखिए इस तरीके से रेडी कर लेना है। तो अभी मैं एक प्लेट में रख ली हूँ और अभी फिलिंग कर लेंगे। वन एंड हाफ टेबल स्पून के करीब ऐड कर रही हूँ। तो अभी ऊपर वाले हिस्से के ऊपर मैदा पेस्ट अच्छे से लगा लेना है इस तरीके से। इस तरीके से कवर कर देंगे, प्रेस कर देंगे अच्छी तरीके से। तो अभी एक प्लेट में रख लेंगे इसी तरीके से रेडी कर कर। देखिए इस तरीके से रेडी करके एक प्लेट में रख लेना है। देखिए कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। तो अभी कढ़ाई अच्छे से हीट होने के बाद डीप फ्राई के लिए ऑयल ऐड करेंगे।
ऑयल अच्छी तरीके से हीट होने के बाद अभी हम समोसों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, स्टर करते हुए। लो फ्लेम में फ्राई कर लेना है।
तो अभी दूसरे साइड को हम पलटा कर इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। देखिए इस तरीके से कलर चेंज कर लेना है, लाइट गोल्डन ब्राउन।
समोसों को लो फ्लेम में ही फ्राई करेंगे, हाई फ्लेम में जल जाएंगे, इस बात का ध्यान रखिए। अच्छे से स्टर करते हुए देखिए इस तरीके से फ्राई कर लेना है।
अभी ये रेडी है, अभी हम इसको निकाल देंगे प्लेट में।
तो अभी रेडी है चिकन और आलू के समोसे, बहुत ही मज़े की बनी हुई थी। आप इसको ज़रूर ट्राई करिए और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिए। मिलते हैं अगले रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।